हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही आकर्षक और आसान Frill neck design. तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रिल बनाने के लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है, कुर्ती के साथ का ही मैंने सेम फैब्रिक लिया है। तो इसको मैं खोल के दिखाती हूँ। ये मैंने लगभग ढाई इंच चौड़ा लिया है और इसको ऐसे मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। तो फ्रिल बनाने से पहले यहाँ पे हम एक रफ स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे रफ स्टिच लग चुकी है और अब हम इस पर प्लेट्स डालेंगे। तो इस तरीके से हम फैब्रिक को इकट्ठा करते हुए इस पर प्लेट्स डाल लेंगे। यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे। इसे गेदर की प्लेट्स कहते हैं और ये रैंडम पड़ती हैं। तो ये देखिए फ्रिल हमारी बन चुकी है और मैंने इसको ऊपर से इंटरलॉक भी कर दिया है। और अब हम इसको प्रेस करेंगे। बहुत ही खूबसूरत ये हमारी फ्रिल रेडी होती है जब हम इसको प्रेस कर देते हैं। ये वाली फ्रिल आजकल काफ़ी ट्रेंडी है। तो फ्रिल हमारी तैयार हो चुकी है और अब हम इसके लिए नेक कट कर लेते हैं। नेक को कट करने के लिए ऐसे मैंने डबल फोल्ड करके बुकरम को रख लिया है और सबसे पहले हम नेक की चौड़ाई लेंगे। तो मैं साढ़े तीन इंच चौड़ाई ले रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से साढ़े तीन इंच को सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। और अब नेक की गहराई को भी मार्क कर लेते हैं। तो मैं सात इंच ले रही हूँ नेक की गहराई, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सात इंच को भी हम इस तरीके से सीधा सीधा मार्क कर देंगे। तो हम यहाँ पे राउंड में वी नेक ड्रॉ करेंगे। तो आप पहले ऐसे रफली मार्क करके देख लीजिए, जो भी आपकी मार्किंग बिल्कुल सही लगे आप उसको डार्क कर लीजिए। तो मेरी मार्किंग हो चुकी है नेक की और अब हम बाहर से भी एक्स्ट्रा बुकरम को मार्क करके इसको कट कर लेंगे। तो हमारा ये वी नेक कुछ ऐसे आ जाएगा। और अब हम इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। तो मैं इसको फ्यूज़ पेपर से पेस्ट करूँगी फैब्रिक के साथ। ये प्रेस के साथ अच्छे से चिपक जाता है। तो बाहर से मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक को ट्रिम कर दिया है आधा आधे इंच का मार्जिन लेते हुए। और अब हम इसको प्रेस के साथ फोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए नेक हमारा पूरी तरह से रेडी है। मैंने बाहर से भी इसको फोल्ड करके सिलाई लगा ली है और एक सिलाई मैंने बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे पे भी लगाई है। और इस साइड पे हमें इस तरीके से फ्रिल को रखना है और ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगाएंगे जो हमने बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे लगाई है। तो ऐसे फ्रिल हमारी स्टिच हो गई है नेक के ऊपर। और अब हम इसको कुर्ती पे रख के पलटेंगे। तो कुर्ती की सीधी साइड और नेक को ऐसे रखते हुए पहले रफ स्टिच, फिर बुकरम के साथ साथ किनारे की सिलाई।
तो अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को बीच में से कट कर देते हैं दो दो पैर का मार्जिन लेते हुए। यहाँ पे छोटे छोटे कट्स भी लगा लेते हैं। तो कट्स भी लग चुके हैं और अब हम नेक को इस तरीके से अंदर की तरफ पलट देंगे और फ्रिल को बाहर की तरफ ऐसे निकालते हुए इस तरीके से फ्रिल को बाहर की तरफ निकालेंगे। तो ये बहुत ही आसान और ट्रेंडी neck design है। ये देखिए कितनी आसानी से ये रेडी हो गया है। अब हम यहाँ पे किनारी की सिलाई लगा देते हैं। तो जैसे कभी आप अपनी प्रिंटेड कुर्ती पे सिंपल और सोबर डिज़ाइन चाहते हैं तो आप ये neck design बना सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है ये। तो ये देखिए कितना ब्यूटीफुल हमारा ये neck design तैयार हो गया है और पीछे से हमारी ये फ्रिल भी गुम हो गई है। तो पहनने के बाद ये कुछ ऐसे आ जाएंगे और ये देखिए दो neck design है ये। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.